नमश्कार आप सबी का स्वागत है लोग वाने के स्कुलेटिक में सुनारी भारास सेवास्रम संके सन्यासी पर नबालि के साथ दूसकर्म करने का आज़ोग कोंग्स प्रदेस सतिक्स ड्ोक्टर जेक खुमाने राजसरकार पा साध निशाना कहा राकट राप्ड दास ने किया हर वर के लोगों को दिया धुका गोल्बुरी पोलिस ने नामताबस्ती के पूर फॉजी को अवैद रूप से हतियार रखने क्या आरोप में क्या ग्रिफतार ग्रिफतार पर भेजा जेल और कॉर्पेटिव लाग कालेश में नए सत्र के अड्मिशन फीस में और मुत्री खिलाव स्ट्रेंग यूनियर ने किया अर्थिन लगन प्रदर्शन आप खबिस दार से जमशेत्पु के सुनारे सतिधभारत सेवा श्रम संग की एक सन्यासि पर नवालिके साथ दूस्कर्म करने क आरूप लगाया गया है नवालिके परिजन उन्हें या आरोप सन्यासि पर लगाया है जो जमशेद्पुर की सरी S.P. खुद इस मामले की जाज कर रहे है जबकि नबालिक के परिजन आरोपी को जेल फेचने का दवा पुलिस पर बना रही है बताया जाता है कि मामला पूदवा रात का है जब आश्रम के बाहर एक नबालिक युपती बैठी हुई थी इसके बाद आश्रम के एक सन्यासी ने नजर उस पर पड़ी तोन होने उन्हे आश्रम के अंदर आने को कहा जिसके बाद उसमें भूजन भी दिया साथ इना बालक युफती के परिजनों के अनुसार आश्रम के एक सन्यासी के दोरा विफ्ति को कमरे में ले जाये गया और उसके साथ दुसकर्म करने का प्रयास किया गया जब यह मामला पुलिस के संग्यार में आया तो पुलिस के द्वारा आरोपी को थाना ले जाये गया और फिलहाल मामले की जाज की जारी है वही जमशेत पुकिस DSP की अनुसार मामले के जाज निश्पक्षता से की जारी है इन्होंने कहा कि जिस सम्यासी पारूप लगाया जारा है उनके द्वारा अब तक जो भी घटना क्रम पुलीस को बताया गया है वह सभी उक्त कैमरे के बाहर सस्टेवी कैमरे में रिकॉट है और जब तक विस सही पाएगे वही नोंने कहा कि नवाली के परिशनों पुलीस की मदद नहीं कर रहे है और पुलीस पर जबरन आरूपी को जेल भेजने का दवाब बना रहे है जबकि मामलस बस्ट होने के बाद ही पुलीस अपनी कारवाई करेगी कार से बता रहे हैं वो सारी बाते सीसी टीवी जो रूम के बाहर जो सीसी टीवी कैमरे लगी हुई है प्लीज मार्क दीज वाट रूम के अंदर सीसी टीवी कैमरा नहीं है तो फिर से हम दुबारा चेक कर वा लेंगे क्योंकि हम अभी घटनास थल पे नहीं गए है हम दुबारा चेक कर वा लेंगे लेकिन जो फूटेज हम लोगों के पास उपलब्द है अभी उस फूटेज में आरोपी जिस तरीके का स्टेटमेंट दे रहे हैं उसकी पुष्टी हो रही है जैसे उनका काना है कि वो बाहर भी आए उसके बाद रिचार्ज कराने आए और ये जो बच्ची है जो पिरिता है वो पहले खुद से आई फिर चुकी को विश्राम कर रहे थे तो चली गई फिर दुबारा आ करके खुद से बैठ गई और काफी रो रही थी तो मैंने जैसा पहले भी बताया है कि ये एक बहुत ही संगीन मामला है एक बहुत ही गंभी प्रकार का आरोप है तो इसको हम लोग हर एक बिंदू पर हर एक पहलू पर बढ़िया से जाच कर लेते हैं उसके बाद ही करवाई की जाएगी इसमें क्या लग्की अखेले रों में जाते हैं लिकी गई है कि पावाई उसको साथ ले जाएगी नई अकेले अच्छा सवामी जी को पुलीस अरिष्ट की है अभी हम लोग पूश्टाच करने के लिए उनको थाना बुलाए हैं पूश्टाच की जा रही है हर एक जैसे मैंने पहले ही बताया कि यह बहुत ही एक संगीन मामला है इस पर हर एक बिंदू पर किया जा रहा है जो अभी जो पीरिता हैं उनके भाई आया हुए है तो वह रिक्वेस्ट करेंगे कि वो भी पुलिस के जांच में पूश्टाच में वो कॉपरेट करें लेकिनों किसी बात को कोई भी बात उनसे पूशा जा रहा है तो एक ही चीज बोल रहे है कि आप लोग आरोपी को जेल भेजिए इसमें पूशना क्या है तो थोड़ा कॉपरेट करने का उनसे भी हम रिक्वेस्ट करेंगे और विदिन ड्यू पोर्स उनसे पूश्टाच की जाएगी तो रेप का इफायर हुआ है तो रेप का इफायर हुआ है तो वहीं आश्रम के प्रदान के अनुसार आश्रम के बाहर युपती को ठंड में देखकर उने साथियों के द्वारा उसे साहरत दिया गया था अभीतर बुलाकर उसे रहने के लिए जगा दिया गया इन्होंने अनुसार पुलिस वतंतर रूप से अपनी कारवाई कर सकती है और इसके लिए आश्रम में उनका सहयोग करेगा बले आप लड़क्य को साथ बात करेंगे सामी जी और बुला ये इतना चटा लड़की हमको तो विसाजी नहीं हो रहा है और सुझीद महराज भी बल रहा है हम एसे कुछ कम नहीं किया जो उसका जो तर्चार बात बोल रहे है यह हम किया ही नहीं तो अभी देखिए प्रॉ टेस्ट करके क्या होगा और इधर CCTV में क्या बता रहा है। अभी कोई डिसेशन हम तो कलकाता हेड़ाभीस से बात किया। कलकाता हेड़ाभीस बोले अभी इसको एकस्पेल करने के लिए। एकस्पेल करके वो जो केस होगा जो दी केस होगा ता केस होगा। वो बेल मिल जाएगा तो बेल मिल जाएगा किन्तु अभी एक प्रेजंट को एक्सपेल करने के लिए हमको बताया। बिस्टुबू तिलिप पुस्तकालें प्रदेश कॉंग्रिस अदेक्स डॉक्टर जेक हुमार एक प्रेसवारता के दौरान राज्च सरकार पर जम करनी साना साथे। नौकरियों में दस साल काम करने वालों को स्थाई करना चाहिए है। किसान परिशान हैं, माइला परिशान हैं, नौयूवक्तों पूरे समाज के एक एक वर करके जो कहते हैं कि चुन-चुन करके बरबाद करने का जो काम बात के जन्दा पार्टी की सरकार ने किया। कई माइनों से पारश्रिक्षक रोग आडोलन रख हैं। अब उनकी मांगें जो आगर आप देखेंगे, उनकी मांगें कि चतिसगर की तरह जो उनके स्थाईकरन होनी चाहिए और वेतर जो है, उसी आदार पर उनका वेतर मिलना चाहिए। जो कॉंग्रेस सरकार जब आईगी तो हम लोग ने का कि चतिसगर की सतर्थ में हम लोग पूरी तरह सो इसको दरातर पर ले आएगे। जमशेदपुर के गोर्मूरी पुलिस ने नामदा बस्ती के पुर फॉरजी को हत्यारों के साथ ग्रिफतार किया है। जिहाब पुर फॉरजी मनोव सेंग को शादे समारों में फारिंग करने का आरोप है। पुरे ममरी की चॉश्म पर खारों किया जा रहा है। नामदा बस्ती में छपा मारी किया गयाता। पहले सुचना मिला थे कि संभूज कल्यान कलम में जोह सो साथी समारों के दोरान फारिंग हुआ थे। तो फैरिण के दौरान बाद में मानुवा थिए मनोज सिंग हो फैरिंग तिया है । gång teu कहां से उपलंग हुआ है, यह ही बता सकते है। में धुछिव उन्हस माहम स्थरण डूर जॉव्नित्स है एक गन है और एक पिस्टल है एक रिवल्वर है। राइफल और गन जो है सो लेसेंसी है लेकिन लेसेंस का अब धी फेल है और पिस्टल और रिवालवर अब अब आगा स्टूडेंट यूनियन के द्वारा चृताया जा रहा है इन्होंने कालेज के प्रचारे के स्वमक्ष अर्धनग्र अवस्ताम प्रतश्न किया इनके अनुसार इस कालेज में वैसे चातर सिक्षा ग्रहन के लिए पौसते हैं जो गरीब तब केकी है और पूरे कोलान में के वर सालाना था इसको बढ़ागर 25,000 कर दिया जा रहा है पुर्ध में भी हम लोग परचारे मौदे से मिले थे और इस बात की हम लोग इस पश्चता मांगे थी कि हमारा शुल्ख जो एडमिशन का फीज होगा वो क्या होगा आप एडमिशन से पहले इसका गोशना कर देना चाह पर ऐसे तरज में जब अगर सरकार जहां एक तरफ करोड़ों रुपे का अनुदान करने करते में दिखा रहे हैं दुस्तरी और एक लाग को बोलती कि मैं अनुदान नहीं मिल पार तो ऐसे में कैसे विद्यारती अपने सिक्षा ग्राण कर सहेंगे जब 5,000 का फीज को एक अचानक से रातो रात 25,000 में तब्दील किया जा रहा है हम लोग इसका विरोध करते हैं हम लोग मांग करते हैं कि फीज विर्दी अगर हो तो कुछ हद तक हो परन्तु इतनी विर्दी नहीं चलेगी और इसका विरोध जारी रहेगा जब तक फीज विर्दी को वापिस नह लिया जाएगा या उचित वर्दी नहीं की जाएगी तब तक इसका विरोध जारी रहेगा जिसमें कॉंगर्स के पूर मंत्री बनना गुपता भी शामिल हुए एक वर्स पूर्व इसी दिन कॉंगर्स के द्वारा साक्षी गोल चक्कर के समिप धना दिया गया था और उसी वक गोल चक्कर के पास ही एक रिक्सार चालक खुद को आग के हवाले करने का प्रयास कर रहा था कॉंगर्स का रिक्सार चालक के रिक्षा को भी चप्त कर लिया गया था और आस तक थाने में है इसके खिलाफ एक वर्स पात नियाए की मांग को लेकर इनके द्वारा मौन सत्यग्रे रखा गया था मौन वर्त में ही बैटे थे और जिसान अंसारी का सौप परिवार आत्महत्या करने कोशिश में हम लोग उनको बचाए थे साक्ची थाना लेकर के गए कि उसका ओटो को क्यूं रखा गिया है उससे क्यूं पैसा मांगा जा रहा है इसी बात को लेकर के भाजपा सरकार की पुलीस ने बरबरता पुर्ण हमारे बज़ुर्ग नेताओं को हमारे महिला नेताओं को, हमारे युवा नेताओं को और हम सबों को लाठी चार्च किया और साथी साथ केस किया जिल भेजा तो हम लोग जनता के बीच में आये हैं और यह विश्वास दिलाने आये हैं कि जब जब भाजपा सरकार के द्वारा या रगुबर सरकार जी पुलीस को आगे करके जब भी इस तरह काम करें कॉंग्रेस पार्टी के लोग लाठी गोली खाने के लिए दरने वाले नहीं जमशेप्र में जिला जामुमो के तत्वधान में एक बैठक निर्मल भवन में आज़ित की गए जिसमें तमाम प्रवखंज स्थर के पदादिकाई को कई दिसंदेश दिये गए मुखिर उस्तों 10 जन्वरी से पूर्व पार्टी के द्वारा दिये गए सदस्ते अभ्यान के लक्ष को पूरा करने ही तो इस पैठक आज़िन किया गया गौतलवों की अगले लोकसबा तथा विधान स्वा चुनाओं से पूर्व सभी राजनितिक पार्टी अपने स्थर पर पार्टी को मजबूत करने में चुठी हुई है इसी कड़ी में चामुव जिला समती को केंडर कमिटी द्वारा पूरे जिले में दो लाख नए सदस्त बनाने का लक्ष दिया गया है प्रखण स्थर पर अधिक से अधिक सदस्त अभ्यान चुलाकर इस लक्ष को पूरा करने तथा पार्टी को चुनाओं से पुर्वर मजबूत करने को लेकर जबैठक में चर्चा की गई बैचक में पार्टी के जिला अध्यक्ष्ट ने तमाँ प्रक्षण इस्तर के पदादिकारियों को तैय समय पर इस लक्ष को पूरा करने का निदेश दिया है वह शहीत निर्मन महतों के जैनती जो 25 दिसंबर को है इस बातत होने वाई शद्धान जे सवा को भी लेकर कहीं जिसंतिये कारकरताओं को दिये गए दिसंबर से 11 जन्वरी 10 जन्वरी तक आई ये हमारा सदस्ता गरन अभियान चलेगा और जिस पर से आज उस सदस्ता घरन अभियान को और तेजी करने के लिए इस बैठक बुलाया गया है कि 25 दिसंबर को जो हमारे बिर्शे निर्मल मातों का जैनती दिवस है जिस पर भी हम लोग आज नीने ले रहे हैं हम लोग सभी पुले जिला के सभी परखांड सभी वीग हम लोग समय नुसार दो बज़े तक हम लोग सहीद अस्तल्व पहुंचेंगे जमशेदपुर के खास महल इसती सदस्पतार में कॉम्प्रेसिग ऑपरेशन केयर पर एक बैटर का आशन किया गया जिसमें कोलान इसतर की तीनों जिले के सिविल सर्जेंट माचूद थे अग्यात लोगों के पास अकुशल हातों से गरपात करवाने से कई तरह के समस्याओं से महिला को गजरना पड़ता है ऐसे नी उनकी मौद भी हो जाती है इसे ध्यान में रखते हैं सिविल सर्जेंट कारियाल एंग कॉम्प्रेहिसिव ऑपरेशन किया गया जाय से सम्मधि ट्रेनिंग भी दी गए इस विस्याओं पर समिक्षा की गई साथ ही चर्चा भी की गई जा मुकी लूँ से तीनों से जिले के सिविल सर्जें मौजूद थे इदर सिविल सर्जिन महीशो प्रसाद ने पताया कि गरोपात से समधी विभिन विस्यों पर समिक्षा की गई साथ एक इस तरह की समस्यात्पन हो रही है और उसे किस तरह से दूर करना चाहिए इस परमात्पूर्ण दिसन देश लोगों को दिये गए आज इस कुलहंत प्रमंडल के तीन जीले की बैठक है जिसमें कंपरी हेवन से एबार्शन पे चर्चा की गई है कितने सर्विस प्रोइडर हैं और कितने कारी कर रहे हैं उसकी समिक्षा की जाएगी उसके बाद उसकी रिप्योटिंग सिस्टम पे चर्चा की जाएगी और उनको आगे के कारी करने की पधती पे ट्रेनिंग दी जा रही है ताकि ये इंप्रूब हो सेफ एबार्शन हो जिले में जो एबार्शन इदर उदर हो जाता है वो इन्फेक्षन से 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 मैलाओं के जान को खतरा रहता है अता ये कम्प्रिहनसिव सेफ एबार्शन पे आज बिस्त्री चर्चा की जाएगी जमशेत्पुर के गोविंपुर्थाना शेत्र अंतगत एक सिमिन प्लान का 22 वर्शे ठेका मस्दूर की संदिक दवस्ता मौत हो गए जी हाँ वह परिजन ठंड से मौत होने की बाते कह रहे है परिजनों की माने तो रात में ठंड लगने से मौत तक घर जाने की बात कहा लेकिन जैसे ही मान को बस ठंड लाए गया तो उसकी मौत हो गई जिसके बाद परिजन उसे एमचो मस्पता ले गए जान टॉक्टर ने समौत खोशित कर दिया वही जो खुटे जिला का रहने वाला मृत तक है फिलाल सौ को पुलिस अपनी कबजी में कर पुसमाचन के लिए फीज़ दिया जाश परताल सुरू करती है पोटका के दीवली काव में तस एकड़ बंचर भूमी में दो किसान सबजी की खेती कर एक मिसाल कायम किये है वही किसान अपने परिवार के साथ खेतों में कड़ी मेहनत कर मुली, बंधा गोबी टमाचर, पालग बैग और आदी भी खेती कर रहे है लेकिन किसानों को सही सबजी के दाम नहीं मिलने से काफी परिशान है वही किसानों का कहना है कि क्रिश्य विभाग से हम लोगों को मदद नहीं मिल रही है केवल अपने पैसा से हम लोग खेती कर रहे है जो बोड़कर पनावाइब की दूंचार में इसा पूंचे जिले के बीपेल कार्ट धार्यों गरीब रेखा से नीचे रहने वाल लोगों के बच्चे को सिक्षा दसवी तक मुफ्त और इस मांग को लेकर अईभाबक संग एक विशाल रैली निकाली और पूरे शेयर कर भवन करते उपायुत कारेले का घेरा कर जोड़ा प्रदर्शन भी किया गया उपायुत के माध्यम से मुख्य मंत्री के नाम एक मांग पत्र सौपा गया जिसमें मांग है कि गरेवी रेखा से नीचे रहने वाले च्छातर च्छात्रा को दसवी तक मुफ्त सिक्षा दी जाए वो इंग्लिस मीडियम स्कूल जो वीपेल कार्ट धार्यों का अडमिशन नहीं लेते हैं और सिर्फ खाना पूर्ति कर दे है ऐसे चात्रों को अगर दस्वे नेशन प्रदान की जाए तब इनका जाकर उध्यान सब्सक्राइब हो पाएगा अगर बच्चे ड्रॉप ओट होते हैं तो बच्चे कहीं के नहीं रह जाएंगा आट वी पास होने के बाद जमशेदपूर अभी ओक संग आज उपाइट महदे का माध्याम से माध्यम मुख मंजीद इसका पास मांग पतर देने आया है जमशेदपूर में खेले जा रहे ओल इंडिया स्टील प्लान हैंड बॉल चैंपर सिप का किताब जिसमें कूल साथ स्टील प्लान की खेलारियों ने अपने खेल का जोहर दिखाया जहां फाइनल मुकाबला टाटा स्टील प्लान एवं बिलाई स्टील प्लान के वीच खेला गया इस रोमान चक मुकाबले में टाटा स्टील ने 20 के मुकाबले 25 गोल पर चैंपर ट्रॉफी प्रपना कबजा जमाया जहां बतौर मुक्याती थी टाटा स्टील खेल वीभाग के हैंड आसिस कुमार मौजूद थे मुक्यातीती के रूप में विजयताओं को प्रुस्कित भी किया गया वही खेलारियों को संबोधित करतेव आशिज चौधरी ने कहा कि पिछले 15 वर्सों से औल इंडिया स्टील प्लान हैंड वाल जैंपर सेवका एज़न किसी कारणवस्त नहीं हो पाया था मगर सब इस स्टील प्लान की सहमती से प्रक्रिया फिर से सुरू हो गई है जहां हम खेल के माधम से पूरे देश के स्टील प्लान की एकता कुर्दश आ रहे है वही स्टोला मेंड में साथ स्टील प्लान की टीम ने अपने प्रतीबा को दिखाया और इस चीत खेल भी हुई, ना कि किसे स्टील प्लांट की. संके, लगता नहीं था कि हम लोग आज इस वक्त एक शांदार और सफलता पूर्वा के टोड़नामेट को समात कर पाएंगे. So thank you to Rain God also, कि at least उन्होंने one and a half day हम लोग को दिया कि हम लोग इस चीज़ को complete कर सके. ये बात बिल्कुल सही है कि जिस तरह का मौसम था जिस तरह के रिसोर्स थे, अगर हमारे पास हमारे जो ग्राउंड स्टाफ है, शाहिद, दिल्लू और उनकी प्यूरी टीम, और अविनाश और उनका गैंग, अगर ये लोग घठे होके ये action नहीं करते, तो शाहिद हम मेरे ख्यान से मैं तबज्जो दूबा कि सभी जो सातो स्टील प्लाउंट की टीमें यहां आई थी, और आप लोगों ने तै किया कि हम लोग इसको नॉकाउट के स्टूप में स्टार्ट करेंगे, और वो जो जज़वात है कि हम लोग हर मैच को कोई जरूरी नहीं के जिस् प्रित्व में आपनों को जो प्रिसिजन को माना, वो सबसे इंपोर्टेट था इस मैच को और गनाईज होने में, क्योंकि एगर सारा रिसोर्स अवरबल कराने के बावजूद बिकर आप तैयार नहीं हो तो जो कि आपका पूरा अधिकार साथ जमशेदपुर के पश्रिम घोड़ा बांदा पंचायक के मुख्या विजय हांस्ता के खिलाब ग्रामीनों का अक्रोश फूट पड़ा है और ग्रामीन मुख्या खिलाब मूचा खोलती वे ख्रंगा जार चौकपर धने पर बैच गए है इन लोगों ने मुख्या विजय हांस्ता पर कई संगीन आरोप लगाते वे उनकी बरखास्ती की मांग की है और कहा कि मुख्या और बीजियो की मिली भगा से केंदर रा सरकार की योशनाओ का लाब आम जंता तक नहीं पहुश पारी है इन्होंने आरोप लगाया कि सौचाले निर्मान सडेकर सड़क शुद पारे सलेकर पंचायत भवंत तदर भच्टा चार चरम पर है वहीं नोंने पूरे मामले की जाज कराकर दोसी मुख्या पर अभिलाम कराय के जाने की मांग संबंदी दिव्याब पर ग्यापन मुख्य म लुटें अगया तो हम बोले तब दीजे तो फिर 6,000 दिया और चीहाजर दे के जब पूरा बना लो तब जैके 6,000 देगा तो हम कहां से लाएंगे पैसा जब सरकार दे रहा है तो 12,000 पूरा टंकी खली बना है रूम नहीं बना है, 6,000 दिया ऑद 6,000 का काम हो गिया है तक नहीं बना अधूरा करके आप लोग छोड़ दिये हैं खाड़ांगजार में रहते हैं हम लोग आज बैठे हैं कि एक आटी आई के तहप में पस्चिम गोड़ावंदा पंचायत में सुरू से 2016 से गोटाला लगातार हुआ हैं घोटाला जोएग़ लगातार घोते रहा हैं हर भिसय में ए हर भिसय में आपको सोचाले के नाम पर जो परधान मंत्री सोचाले योजना है इसके हैं इसने 12,000 रुपर परतेक लाभूग के नाम पर दिया जाता है लेकिन एक व्यक्ति को जो हमारे इस पंजायत का जल सहिया है उनको ही 6 लाख रुपया अपनी पतनी पती को ही दे दिया ये एक मामला आकियाई के ताथ में आया इसके बाद में और भी हम लोगों ने लिखित सिकायत किया है मानने है उपाईक मौदय को कि एक नाली का निर्मा बगल में आपका PCC सडक बनाई गई है जिसमें सिर्फ धूला सिर्फ धूला उड़ता है उसका गिट्टी दो महना पहले इसी जगह में बना है आप देख सकते हो उसको कि उसमें गिट्टी निकर रहा है दो महना पहले अभी हुआ है इस तरह का है इस कदर तक ये मतलब घो चाहिए तो वहां पंचायत की समस्य पर चर्चा नहीं होके वहां सराप पर चर्चा होती है चखना पर चर्चा होती है और घोटाला किस कदर किया जाए इस पर चर्चा होती है पंचायत की विकास पर चर्चा नहीं है कल आदितिपूर के आटो क्लस्टर में राजी के मुख्यमंद्रे अबरदास की ओर से 90 कंपनियों की आधार सीला रखी गई जिसको लेकर भाष्टपा में काफी खुशी देखी गई है वही भाष्टपा के प्रदेश प्रवक्तर राजी इसकुमार सुक्ण ने कहा कि विपक्ष यहां तका विकास नहीं चाहते है मुख्यमंद्रे के इस कदम से कुनहान के युवाव में आशा का जोश भरने और युवाव में नया उत्सा भने का काम किया गया है चाइबासा और मनुवार पूर में जो कंपनियों लगर जारी है उसे युवाव के निरोजगार के असर बढ़ने चारे है इन्होंने कहा कि राजी के मुख्यमंद्री रगवरदास के नेतित में राज का चौतरफा विकास हो रहा है राज की जरनता विकास के साथ है तो वहीं विपक्ष का विश्लित होना स्वभाविक है उनकी पिड़ा समझा जा सकता है यहां का विकास नहीं चाहता विकास जहारकंड विपक्ष के लोग जहारकंड का भी विकास नहीं चाहते है मुक्ह मंत्री जी ने विंडर डबलप्मेंट प्रोगाम के माध्यम से कुलहान के लोगों और खास कर कुलहान के जुआओं में एक आसा का जोस भरा है एक नया उत्साह पैदा हुआ उनके अंदर और आज सबसे बड़ी बात यह है कि चाईबासा और मनोहरपूर के बीच में जो इंडस्टियल विवस्था बनने वाली है और द्योगिक विकास का जो केंदर बनने वाला है उससे रोजगार के आसर उनके पास स्वयम पहुँच रहा है एक बड़ी उपलब्धी है राजे के मुक मंत्री रोगबर दास के नितुरत में एक बहुत ही सराहनीय प्रयास है जिसके माध्यम से हम कह सकते हैं कि राजे बहुत तेजी से विकास कर रहा है कि भारतिय जनता पालिटी की सरकार इस तेजी से विकास कर रही है और लोगों का रुज़ान लोगों का उस्साह इस सरकार के साथ है लोगों का भारी समर्थन इस सरकार के साथ है इस योजना के सा तो वो उनका निश्चित रूप से बिचलित होना सभाविक है मैं उनकी पीड़ा समझ सकता हूँ और अब चले स्पैनेश रालते अब तेक की सुर्के पर कॉंग्रिस परदे सदेक्स डॉक्टर अजेक कुमाने राज सरकार पर साधा निशाना कहां रागोर्ट दास ने किया हर्वर के लोगों को दिया थोका गोलबुरी पोलीस ने नामता बस्ती के पूर फॉजी को अवैत रूप से हतियार रखने के आरोप में किया गृफतार गृफतार पर भेजा जेल और कॉर्पर्टिव ला कालेज में नए सत्र के अड्मिशन फीस में परणुतरी खिलाव स्ट्रेंड यूनियन ने किया अर्थ नंग्र प्रदर्शन तो आज के लिए बस इतना ही आप बनी निमारे साथ नमशकार